गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। बात बीमारियों की चल रही है और बीमारी जो शुरू होती है वो मन के विकारों के कारण होती है। कमी पहले हमारे विचार में आती है, जिससे हमारा मन दूषित होता है और मन के दूषित होने के कारण मन में विकार मानसिक जाल की तरह से, जिस तरह से मकड़ी जाला बुन लेती है, उसी तरह से मानसिक विकार हमारे अंदर अपना एक जाल बुन लेते हैं। और उस जाल के कारण हम अपने ऊपर अपने आप ही अत्याचार करते हैं। कोई हम पर अत्याचार नहीं करता, हम ही अपने ऊपर अत्याचार करते हैं। राजसी और तामसिक आहार, आहार तो आहार होता है, परंतु उसको राजसी और तामसी बना करके हम लेते हैं। हमारी खुद की इच्छा होती है। तामसी आहार मन में चंचलता, कामी, क्रोधी, लालची, पापी बना देता है। सोच करके देखो, चाहे कितनी ही साधना और एकाग्रता करने वाला व्यक्ति कितना ही अभ्यास कर ले, परंतु जान लेना वो अभ्यास केवल बाहर की साधना बनकर के रह जाता है, उसका प्रभाव उसकी चेतना पर नहीं पड़ता। साधना भी तभी संभव है जब आप अपने खान पान को सुधारें, वरना तामसी वृत्तियाँ हमारे अंदर मनो के विकारों को पैदा करती ही रहेंगी। मनुष्य का पुरुषार्थ इनके वेग से घटता जाता है। क्यों? रोग, शोक, दुख, कलह, ये सब बढ़ते हुए चले जाते हैं।
जिसके कारण हमारा सौभाग्य दूर भागता है, सामर्थ्य कमजोर पड़ती चली जाती है। राजसी और तामसिक पदार्थ, मांस अत्यंत उष्ण, तीक्ष्ण, कड़वे, गरिष्ठ, लहसुन, प्याज, अंडा, मछली, ये अत्यंत भयंकर होते हैं और इससे भी ज्यादा भयंकर हैं तले और भुने हुए भोजन। रसहीन गला, बासी मिठाइयां मनुष्य के मनुष्य को राक्षसी वृत्तियों की तरफ लेकर के जाती हैं और आदमी को राक्षस बना देती हैं। मैं फिर से कहता हूं, आदमी पर जब भोग और विलास, भोग और विलास, इनका शैतान सवार होता है तो व्यक्ति वैसी ही प्रवृत्ति को करने लग जाता है, उसी तरह का ढल करके हो जाता, तैयार हो जाता है। यदि इन अप्राकृतिक चीजों को खा करके कोई मनुष्य काम, क्रोध, ईर्षा, प्रतिहिंसा के वशीभूत होकर के कुकर्म करे तो इसमें आश्चर्य की कौन सी बात है? इसमें आश्चर्य की कौन सी बात है? अगर आपको मेरी बात समझ आ रही है तो इस पर आप अच्छे से चिंतन कर लें। मनोविकारों की उत्तेजना दाहक तत्वों को हमारे अंदर बढ़ाती है। मनोविकारों के द्वंद्व से हमारी मानसिक वृत्तियां, शारीरिक वृत्तियां, उनमें लिप्त होकर के रोगों की ओर हमको ले जाती हैं और तरह तरह की बुराइयां हम में पैदा कर देती हैं। आप ईमानदारी से अपने आप को खुद को देखिए, क्या ये हम मानसिक कमजोरी क्या हमारी वास्तव में कमजोरी नहीं है? अगर मानते हैं है जो अभी आपको समझाया जा रहा है, अगर ये कमजोरी है तो साधना तो तभी सफल होगी जब आप अपनी आंतरिक कमजोरी को मिटा लेंगे।
इसलिए पुनः निवेदन कर रहा हूं कि जो जाल हमने बुना हुआ है वो हमारा बुना हुआ है और हम अपनी वृत्तियों पर अपने आप ही चोट कर रहे हैं। याद रखना, जब हम तामसी भोजन, राजसी भोजन को करते हैं तो उसके प्रभाव से हमारे खून के अंदर तरह तरह के विकार पैदा हो जाते हैं, तरह तरह के विकार पैदा हो जाते हैं। और उन विकारों के परिवर्तन के कारण एक तरफ तो मनोविकार पैदा हुए, दूसरे शारीरिक विकार भी पैदा हो गए। दो तरफा मार पड़ी, दो तरफा, आप तन से भी गए, आप मन से भी गए, दो तरफा मार पड़ी। मनोविकार हमारे रक्त में अनेक तरह के रासायनिक परिवर्तनों को पैदा कर देते हैं। आप लोग जानते भी हैं कि यह सारा सिस्टम रासायनिक क्रियाओं पर, जो जैविक क्रियाएं हैं, उनके ऊपर टिका हुआ है। अनेक तरह के परिवर्तन आने के कारण हमारे अंदर जो विकार पैदा होते हैं उनमें मुख्य विचार विकार दो ही हैं, दो ही हैं। एक जीभ का चटोरापन और दूसरा जनेन्द्रियों का चटोरापन। काम वासना से हम विक्षुब्ध हो जाते हैं और रक्त में एक प्रकार की गर्मी आ जाती है जो रोम रोम में तरंगित हो जाती है। यदि वासना का तांडव अधिक रहे तो गर्मी, सुजाक, ये सब रोग पैदा होने शुरू हो जाते हैं। मैं उन रोगों का नाम नहीं लेना चाहता जो पैदा हो जाते हैं, क्योंकि वो गुप्त रोग हैं। उसमें बहुमूत्र भी है, स्वपन दोष भी है और तरह तरह के दोष हैं, मैं उनका नाम नहीं ले सकता। अब दूसरा समझिए, अगर रक्त में अगर आपको क्रोध आने लग जाए तो जो गर्मी आपके अंदर बढ़ती है क्रोध के द्वारा, वो आपके रक्त में ऐसे विष पैदा कर देगी जिससे उद्वेग आपके अंदर बढ़ता हुआ चला जाएगा। और याद रखना, धैर्य नाम का जो गुण है ये उसको खा जाएगा।
त्वचा का रंग काला पड़ने लग जाएगा, अंग फड़कने लगेंगे, शांति और स्थिरता बुद्धि की भंग हो जाएगी। मूल रूप से क्रोध भी हमारे लिए अनेक तरह के रोगों को पैदा करता है। भाई ईमानदारी से तोल करके देख लीजिए, जो कुछ कहा जा रहा है वो कहने और सुनने तक सीमित ना रह जाए। जो कहा जा रहा है इसलिए कहा जा रहा है कि आप उसको समझिए। कमी आप में नहीं है, कमी तो कमी में मैं है। अगर आपको क्रोध आता है तो कमी ये आप में नहीं है, आपने उस कमी को पैदा कर लिया है। साधना इसी का नाम है कि अपनी कमी को सुधार लिया जाए और प्राकृतिक तरीके से अपने जीवन को जिया जाए। सच को देखो, अब बात आती है तनाव की। तनाव की तनाव में हम देखते हैं किसी को बीपी हो रहा है, वो ब्लड का तनाव है, किसी को कम है तो किसी को ज्यादा है, और किसी को मानसिक तनाव है। वैसे हमेशा मानसिक तनाव ही मनोविकारों का कारण होता है। मानसिक तनाव होने के कारण हमारा मन संघर्ष करता रहता है और संघर्ष के कारण जो दुर्गुण पैदा होते हैं, भय, क्रोध, घृणा, ईर्ष्या, प्रतिहिंसा, लोभ, वासना, ये पैदा होते हैं। अब दोबारा से देखो, जब ये रोग पैदा हो जाते हैं तो क्या आपके हाथ में है कि आप इनको अपने कंट्रोल में कर सकें? आपको घृणा आ रही है किसी से, रोक लो। आपको किसी से ईर्ष्या हो रही है, रोक लो। आप रोक नहीं पाएंगे, क्योंकि ये उत्तेजना है, क्योंकि ये उत्तेजना है। इच्छाओं की विभिन्नताओं के अनुसार मनोविकारों की अनेक रूपता का विकास आपके अंदर होता चला जाएगा। जब कोई बीमारी आती है तो अपने बाल बच्चे सबको साथ लेकर के आती है।
सबको साथ लेकर के चलती है। प्रत्येक मनोविकार अपनी जटिलता शरीर में पैदा कर देता है और उसके कारण विकार पैदा हो जाता है। अप्राकृतिक अनहोनी, अप्राकृतिक अनहोनी आपके जीवन में घटने के लिए, आप देखिए झांक करके, आपके जीवन में घटने के लिए मन में विचार के रूप में विकार पैदा करने लग जाती है। कल्पनाएं दाहकता पैदा कर देती हैं, उन तत्वों की अभिवृद्धि होती हुई चली जाती है और अपने आप पर किए गए अत्याचारों के कारण हम स्वयं जिम्मेदार होते हैं। चाहे हम किसी पर थोपते रहें, परंतु कुछ होने वाला नहीं है। सब कुछ क्या हम अपने जो औरों की जिम्मेदारी लेना तो बाद की बात है, पहले हम अपनी जिम्मेदारी तो लें। याद रखना, आदमी बच नहीं सकता, दूसरे पर टाल करके बच नहीं सकता। हम स्वयं अपने आप रोगों को निमंत्रण देते हैं। इसलिए निवेदन पूर्वक कह रहा हूं, तनाव से बचिए, तनाव से बचिए। और आज की स्थिति यह है कि मैं दूसरे को तनाव और दूसरा मुझे तनाव, बस इसी चक्कर में आज का आदमी फंसा हुआ है। हर आदमी तनावग्रस्त है। प्रकृति की पुकार को सुनो, प्रकृति की पुकार को सुनो। और क्या पुकार को सुनो? जो आपका रिश्ता है सहज, सरल, सौम्य, उस तरीके से अपने रिश्ते को निभाइए। सभी को कह रहा हूं, अटकने झगड़ने उसकी आवश्यकता नहीं है। जिसका जिसके साथ जो रिश्ता है उसको अपने सौम्य स्वभाव से उसको निभाइए, और कोई रास्ता नहीं है।
भांति भांति के रोगों ने हमें आकर के घेर लिया, क्या दिखाई नहीं दे रहा? मैंने पीछे एक प्रवचन में कहा था, किस दिन का इंतजार कर रहे हो, क्या चाहते हो, कब शुरुआत करोगे? मैं छह बजे गोमूत्र लेने गया था, दस मिनट में लेट भी हो गया उसी चक्कर में। जब मैं लेकर के आ रहा था तो मैं एक ही बात मन ही मन सोच रहा था, जिस मेहनत को मैं कर रहा हूं किसी को मेरी मेहनत दिख रही है क्या? अभी मैं लाया हूं, अभी उसमें जड़ी बूटियां भिगोऊंगा, फिर उसको भट्टी पर रख करके तपा करके उसका अर्क बनाऊंगा, फिर आप लोगों से खुशामद करूंगा कि आप ये ये चीज ले लीजिए, आप बीमार हैं। परंतु सच बताओ, इतनी सारी जो मेहनत की गई है, अगर आपको तरस आता हो तो मैं केवल एक ही बात कह रहा हूं, ग्रुप बना करके, संगठन बना करके जो इस कार्य को शुरू किया गया है, वो इसलिए ही किया गया है कि ये सहजता से चलता रहे और सबको प्राकृतिक जीवन दे। रास्ते भर में यही बात सोचता हुआ चला रहा था, क्या किसी को पता है मैं कितने सवेरे उठ करके और इस काम को करने के लिए गया हूं, किसके लिए गया हूं, क्यों गया हूं, मेरा क्या स्वार्थ है? मैं तो कह रहा हूं, मैं तो अपना काम कर रहा हूं, या तो मान जाओ आप भी अपना काम कर लीजिए। प्राकृतिक जीवन को जिए, अकेला कोई जीवन को, मैं तो कहता हूं आप सबको छोड़ करके अकेला जीवन जी करके देखो। और आज जो आदमी तनाव है, टेंशन जिसको कहते हैं, वो क्या टेंशन है? मैं किसी का नहीं, मेरा कोई नहीं। पहले तो यही कहता मेरा कोई नहीं, मेरा कोई नहीं, मेरा कोई नहीं, परंतु तुम ही किसके हो जो तुम्हारा कोई होगा?
इसलिए अपना किसी को बनाने के लिए आपको अपना समर्पण करना पड़ेगा। आदमी की जिंदगी कैसी जिंदगी हो गई। मैं रास्ते से अभी जब गौमूत्र लेकर के आ रहा था तो मेरी अंतरात्मा अंदर से रो रही थी। वाह रे इंसान। मैं गाजीपुर डेयरी फार्म से निकला, एक गाय मैंने देखी जिसका पेट की कोख अंदर घुसी हुई थी, अंदर घुसी हुई थी। मजबूर होकर के वो इंसान को कह रही होगी, हे इंसान, इस जन्म को लेकर के मैंने बहुत बड़ा पाप किया है, बहुत बड़ा पाप किया है। वो भी कह रही होगी, मेरे कर्म हैं कि इस जीवन में मैं एक पशु हूं। परंतु सच को देखिए, इस इंसान ने ना अपनी जिंदगी को अपनी जिंदगी छोड़ा है, ना चौरासी लाख योनियों की जिंदगी को जिंदगी रहने दिया है। प्रकृति तो एक अपने संतुलन को बना करके चलती है, प्रकृति का अपना एक संतुलन है। मैं तो कह रहा हूं, मैंने अभी भी कुछ देर पहले बोला है, अरे जो आपका वास्तविक रिश्ता है उस रिश्ते को निभा लीजिए, आप किसी के जीवन में टांग मत उलझाइए। सब अपने आप भी शांति से जीवन को जीजिए और औरों को भी शांति से अपने जीवन को जीने दीजिए। बिल्कुल सच कह रहे हैं गुप्ता जी, मैं ही आपको कह रहा हूं। मैंने अभी मैं दो दिन पहले मेरा अपना ही बेटा मेरे पास आया, पापा आओ आपको एक चीज दिखाता हूं। एक कुतिया के दो बच्चे थे, उसकी रोटी बची हुई थी, उसने कुतिया को डाल दी रोटी। बच्चे भी उसके साथ खेल रहे थे, कुतिया ने रोटी को मुंह नहीं लगाया, बच्चों को खा लेने दिया। मैंने भी खाना नहीं खाया था, मैं दवाई बना रहा था। कुछ देर के बाद में मैंने खाना खाया तो मेरे मन में भी आई, कुतिया भूखी है तू खाएगा। मेरे पास चार रोटी थी, मैंने दो निकाली और कुतिया उस समय अकेली थी, बच्चे नहीं थे। मैंने कुतिया के सामने रोटी का टुकड़ा डाला, उसने मुंह में उठाया और कू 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 करने लगी और एक तरफ को चली गई और कू कू करके वहां पर दोनों बच्चों को बुला लिया और उनके सामने मुंह में से निकाल करके टुकड़ा डाल दिया।
मैं तो यही कह रहा हूं, अरे अपनी भावनाओं को जगाओ, कीमत को समझिए, कीमत को समझिए। हमारे ग्रुप में कई व्यक्ति रात दिन केवल एक ही बात सोचते हैं, केवल एक ही बात सोचते हैं कि किसी तरह से हम किसी का भला कर सकें। समयदान भी मेरे पास आ रहे हैं। कई ने मुझे कहा मेरे पास एक घंटा है, मेरे पास दो घंटा है। अरे उनकी भावना जग रही है तभी तो वो अपने आराम के समय को भगवान में लगा रहे हैं। अपने आराम के समय को वो उस समय कुछ भी कर सकते हैं, परंतु अपने काम को छोड़ करके भगवान यानी कि समाज यानी कि अपना परिवार, Gayatri parivar, उसको समय दान करने के लिए तैयार हैं। परंतु मैं देखता हूं, मैंने हर क्षेत्र में गोमूत्र का अर्क निकाल करके रख दिया है। मुझसे मैंने पूछा, योगेश से मैंने पूछा, योगेश कह रहा guruji मेरे पास सारी चीजें रखी हैं पर दूं किसको, कोई मांग ही नहीं रहा। मेरे पास सारी चीजें हैं, मैं दूं किसको, कोई मांग ही नहीं रहा। मुझे बड़ा अचंबा ये होता है कौन सी दुनिया में आदमी कहां पर सोया हुआ है, किस तरह से सोया हुआ है। आदमी सोया हुआ है, उसकी अकल सोई हुई है। जो चीज अपने जीवन के लिए अमृत है उसको तो महत्व नहीं दे रहा, और जो चीज जहर है, कबाड़ है। मुझे एक बात बताओ, जिन चीजों से आदमी घृणा करता है आज आदमी उनसे प्यार कर रहा है। जो चीजें घृणित हैं आज उसको वो सुख दे रही हैं। इसका मतलब एक ही है, हमारी अंतरात्मा सोई हुई है। अंतरात्मा अगर सोई हुई होगी तो मनोविकार तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, मनोविकार तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। अगर हम प्राकृतिक जीवन चाहते हैं तो भाई इन मनोविकारों को तो हटाना ही पड़ेगा, और कोई रास्ता नहीं है। रोगों की जो प्रधानता है, आज जो रोग मालिक बन करके हमारे ऊपर राज कर रहे हैं, उसका कारण और कोई नहीं है। प्राकृतिक जीवन को हमने छोड़ दिया, उस पर हम ध्यान नहीं देते, ध्यान ही नहीं देते।
और सबको पापों की लगी हुई है। हाय पैसा, हाय जीव का चटोरापन, हाय इंद्रिय भोग, बस इसी की आदमी को एक हाय माया लगी हुई है। किसी को कुछ समझ नहीं आ रही। क्या किया जाए? अपने अपनों के बीच में बैठकर के बात कर रहा हूं, किसी गैर के बीच में बैठकर के बात नहीं कर रहा हूं। अपनों से अपनी बात ना कही जाए क्या? मैं आपकी हर बात को सुनने को तैयार हूं, हर बात को सुनने के लिए, हर बात को मानने के लिए तैयार हूं। पर क्या आप मेरी बात नहीं मानेंगे? मेरी बात नहीं सुनेंगे? क्या मैं आपके फायदे में नहीं बोल रहा? फिर से कह रहा हूं, प्रकृति का दिया हुआ शरीर है, प्रकृति का दिया हुआ मन है, प्रकृति की दी हुई बुद्धि है, प्रकृति का दिया हुआ आंख में तेज है, प्रकृति का दिया हुआ कान में श्रवण शक्ति है, प्रकृति की दी हुई जीभ के अंदर सुख है, प्रकृति का दिया हुआ जनेन्द्री में भी सुख है। प्राकृतिक तरीके से हमको चलना पड़ेगा। कोई तरीका नहीं है, कोई तरीका नहीं है। आप अपनी इच्छाओं को पूर्ण करते रहेंगे, मन की इच्छाओं को, प्रकृति की नहीं। मन में दोष पैदा हो गया, खोट पैदा हो गया, अप्राकृतिक जीवन हो गया। स्वरूप को बदलिए, अपने जीवन के तरीके के, जीने के तरीके को बदलिए। और कोई तरीका आपको नजर आता हो तो जिए, अपना भला बुरा तो सोचिए। मानसिक तनावों को हमको दूर करना होगा। जो मानसिक तनाव हमारे ऊपर है उनको हमको दूर करना होगा। अगर रोग मुक्त होना चाहते हैं तो आप देखिए, इससे तो वो प्राणी अच्छे हैं जो जंगल में रहते हैं, कम से कम तनाव मुक्त तो है, वो उछल कूद तो कर लेते हैं। जब तक मृत्यु सामने नहीं आती उनको कोई भय नहीं लगता। जब मृत्यु के सामने अपने आप को कमजोर पाते हैं, वो भी मृत्यु से लड़ते हैं। जब परंतु जब कमजोर पाते हैं तब भय खाते हैं, उससे पहले नहीं।
और हम पापाचारों से भरे हुए हैं तो डरेंगे तो है ही है भाई। पाप करेगा तो आदमी डरेगा, परंतु डरेगा ही नहीं। उसकी जो निर्भयता को है, वो भय खा जाएगा और आदमी कमज़ोर पड़ता चला जाएगा। सोच समझ करके देख लीजिए, अच्छे से देख लीजिए और सोच समझ करके देख लीजिए। प्रकृति की अवज्ञा करने का ये परिणाम है, दंड है जो रोग के रूप में हमको मिला है। ये दंड है उसका, सजा है हमको। ये अवज्ञा भांति भांति से हम करते हैं तो भांति भांति के रोग हो गए। एक स्वस्थ मनुष्य जब अपने प्रति अत्याचार करता है, तभी उसका जीवन व्याधिग्रस्त होता है। साधारण गलतियों के लिए प्रकृति हमें मामूली सा दंड दे करके छोड़ देती है। सिर दर्द हो गया, पेट दर्द हो गया, जुकाम हो गया, छोड़ दिया। अर्थात ये प्रकृति की सजा है हमको। रोग जो है प्रकृति की सजा है। अरे सरकार भी अच्छे आचरण पर जेल से व्यक्ति को समय से पहले मुक्त कर देती है। मैं भी आपसे कह रहा हूँ, प्रकृति से जो आपसे जप करा रहे हैं उसका क्या मतलब है? आपसे कोई अनुष्ठान करा रहे हैं उनका मतलब क्या है? सिर्फ़ एक ही मतलब है कि हम अपनी आदतों को सुधारें और प्राकृतिक जीवन को जिएँ। एक ही मतलब है और कोई मतलब नहीं है, इनका उद्देश्य कुछ नहीं है। और किंतु जब जानबूझ करके हम उल्लंघन करते रहते हैं तो उसके परिणाम बड़े बड़े जटिल रोगों के रूप में पैदा होते हुए चले जाते हैं। बड़े बड़े रोगों के रूप में पैदा होते चले जाते हैं। रीटा जैसा लिख रही है, बेटा वैसा सब मिल करके मैं एक से मेरा काम नहीं चलेगा, सबसे मेरा काम चलेगा। सब साथ दो, मैं सबका साथ दूँगा, सब साथ दो। अगर आपको या तो मुझको समझाओ, कोई रास्ता और आपको दिखता हो तो।
सच को देखो, मैं भी बूढ़ा हो चला हूं, परंतु हार नहीं मान रहा हूं, हार नहीं मान रहा हूं, ना मानूंगा। मुझे जिद्दी भी कह सकते हैं, बस एक ही बात कह रहा हूं, मुझे नहीं पता कहां मेरे हाथ से बुरा हो जाए, कहां अच्छा हो जाए, मुझे नहीं पता, पर अपनी तरफ से किसी का बुरा नहीं करूंगा। मेरे पाप मेरे आगे आड़ सकते हैं, रास्ता मेरा रोक सकते हैं, मुझे नहीं पता, पर उस समय मेरा सहायता कौन करेगा, मेरा सहारा कौन बनेगा? मुझे जरूरत है, मुझे सबकी जरूरत है। अरे उतनी मेहनत नहीं कर सकते तो कुछ तो करें, अपना सो सुधार करें। पहले परिवर्तन अपने में लाना होगा, तब समाज में आएगा। और परिवर्तन ही नहीं आएगा, जितने बदल गए, जिन जो अच्छे बन गए, मैंने कहा एक साथ दोनों काम होंगे, शरीर भी स्वस्थ होगा। जब मैं ये कह रहा हूं बुढ़ापे को जवानी में बदल देंगे, शरीर भी स्वस्थ होगा और मन भी स्वस्थ होगा, ये रोग भी जाएंगे और जो कलह है वो भी जाएंगी, इन्हें जाना होगा। पर किसकी भेजें? मैंने अभी कुतिया का उदाहरण दिया, मनी मन सोच रहा था क्या ये बच्चों के कमाई को खाएगी? भगवान का दिया हुआ कर्तव्य उसको निभा रही है, जो ममता इसके अंदर पैदा की है अपने बच्चों के प्रति, ये उसको निभा रही है। मैं भी आप लोगों से यही निवेदन कर रहा हूं, चार दिन की जिंदगी है, मैं भी अपना काम पूरा करूंगा, चला जाऊंगा। इसलिए क्यों ना आओ मिलकर के एक ऐसा राग लापें, एक ऐसा संगीत गाएं जिसमें सब अपने आप को एक दूसरे में मिला जाएं, सब एक दूसरे में मिल जाएं, सब एक हो जाएं। प्रकृति के नियम तो अटल हैं भाई, उनको कोई नहीं बदल सकता। आप कुछ कर लीजिए, प्रकृति से लड़ाई नहीं कर सकते।
आप प्रकृति का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। इसलिए केवल एक बात कह रहा हूं, बेटा आप गोलू लिख रहे हैं, हम सब साथ हैं, बस मेरा ये कहना मान लो, आप स्वस्थ हो जाओ। मेरा ये कहना मान लो, अगर ये आपने कर लिया तो आपका गुण कर्म स्वभाव बदल जाएगा और हम एक हो जाएंगे, हम एक हो जाएंगे। मेरा उद्देश्य ही आपकी भावनाओं को जगाना है। हम किसी तरह से एक हो जाएं, भेद ना रह जाए, ऊंच नीच जाति पाति अच्छे बुरे का। बुरे भी मेरे अपने हैं, मैं उनको कभी बुरा नहीं कहता हूं। किसी को डांटता हूं क्या? किसी को बुरा नहीं कहता हूं। मेरा काम ही बुरे को अच्छा बनाना है। मेरे पास तो बिगड़ा हुआ ही आएगा और मेरा काम उसको बनाने का ही है। वो मुझे दुख देगा, मुझे उसका दुख लेकर के भी उसको सुख ही देना है। मैंने कहा प्रकृति के नियम बड़े कठोर हैं, उन नियमों के अनुसार इस शरीर को वो चलाती है। यदि उसके मार्ग में हम बाधा पैदा करेंगे तो उसे अपना कार्य करने में दिक्कत पैदा हो जाएगी, वो सहजता से अपने कार्य को नहीं कर पाएगी। नहीं कर पाएगी तो जो हमारा दीर्घ जीवन है वो लुट जाएगा। जो हमारा दीर्घ जीवन है वो लुट जाएगा, अल्प जीवन रह जाएगा। प्रकृति से मनुष्य जितना दूर गया है उसका संपर्क उतना ही छूटा है और उतनी बीमारियां खड़ी हुई हैं। भारतीय ऋषि मुनि सदैव प्रकृति के संपर्क में रहे हैं। उन्होंने संसार के साथ को छोड़ा और प्रकृति के साथ को अपनाया। इस सभ्यता ने हमें सबसे अधिक सुख और दीर्घ जीवन दान दिया है। आदिम युग में जब प्रकृति की गोद में खेलता और कूदता, आखेट करके अपने पेट को भरता था, सबसे अधिक आनंद उस समय आदमी प्राप्त करता था। सभ्यता के दायरे में बंधा हुआ उसकी प्रकृति के संबंध ईश्वर के साथ अटूट थे, पर धीरे धीरे वो संबंध टूटते चले गए।
उन्नति के नाम पर आज प्रकृति का दोहन किया गया है। आदमी ने अपने सुख के लिए तरह तरह के संसाधन पैदा किए हैं, परंतु वास्तविक जो प्राकृतिक जीवन था उससे आदमी आज कितनी दूर आ गया। सच्चाई पर आओ, सच्चाई पर आओ। अरे आज गेहूं, चना, मटर, ज्वार, बाजरा प्रकृति आज भी देती है तो आज से पहले भी देती थी। तौर तरीके बदल गए, वैरायटियां बदल गई। आदमी ने ज्यादा लाभ लेने के तरीके निकाल करके खड़े कर लिए। जहां चार पांच मन अनाज एक बीघा में होता था, आज दस पंद्रह मन बीघा होता है। आदमी ने ऐसी ऐसी प्रजातियां तैयार कर ली, पर गुणवत्ता तो खत्म हो गई। आजकल हम सभ्यता के नाम पर मिथ्या आहार करते हैं, सभ्यता के नाम पर मिथ्या आहार करते हैं। आज किसी भी पार्टी में, दावत में चले जाइए, वहां पर आप जाकर के खुल करके इसका दिग्दर्शन करिए। दूषित मल पहले पेट के भीतरी अंगों को, छेदों को, उनमें जाकर के भरता है, उनको रोकता है और भिन्न भिन्न अंगों में अपना कुत्सित प्रभाव डालता है। उस प्रभाव के कारण हमारे अंदर रोगों का विस्तार होता चला जाता है। मेरी समझ से समय भी मैंने दस मिनट लेट शुरू किया, उतना पूरा हो गया चालीस मिनट का। और अब निवेदन पूर्वक कह रहा हूं, हाथ जोड़ करके कह रहा हूं, मेरे साथ मेरे अपने आत्मीय हैं जो मेरा तन मन धन से साथ दे रहे हैं। धन से बोल रहा हूं। एक बच्चा अभी लाइन पर है, उसने मुझे बहुत सहायता मेरी की है। मैं नाम पीछे ले भी चुका हूं और वह हर वक्त तत्पर रहता है। वो कहता कहता है guruji कुछ कर लीजिए पर भला कर लीजिए, मेरा साथ दो।
तोलो। छुप करके तो आदमी पाप करता है, खुल करके आदमी पाप नहीं करता है। तो आप साथ दो, सबका भला, सबका भला, सबका भला। वो बच्चा देखिए लिख रहा है दिनेश कौशिक, मैं अभी दो दिन पहले गया था उसके पास में, धूप बत्ती का और गो अर्क का काम वहां देने के लिए। वो लिख रहा धूप बत्ती में सफलता मिल गई है, गो अर्क बेटा और शुरू कर दो, क्योंकि मुझे दस किलोमीटर दूर से गो अर्क ला, गोमूत्र लाना पड़ता है, तुम्हारे बिल्कुल नजदीक है। मैं और कोई काम देखूंगा, इस काम को चल गया है, इसको तुम संभालो। और मैं हर किसी से कह रहा हूं, एक ढक्कन गोअर्क चाहे आप स्वस्थ हैं फिर भी आपको लेना है। मैंने कहा है बीमारी तब पोल खोलती है जब आपकी क्षमता 25 परसेंट रह जाती है, आप कहीं के नहीं रह जाते। इसलिए स्वस्थ से स्वस्थ आदमी भी एक ढक्कन गोअर्क जरूर लेगा। प्रकृति की शरण में जाने से ही हम बचेंगे। कोई रोग आएगा तो आपको नहीं छू पाएगा, क्योंकि आप प्रकृति की शरण में हैं, आपको नहीं कर पाएगा। ये बच्चा धूप बत्ती बना रहा है, हम कोई किसी से पैसे मांग रहे हैं क्या? परंतु इसका मतलब यह भी नहीं है कि उन्हें भट्टी में डाल करके जलाया जाए। जितनी पैसे से खरीद करके जलाई हो, उसमें यह समझना हमारे गुरु का इसमें मेहनत लगी है, उसने इसको पैदा करके दिया है, हम उसका एक एक कण का सदुपयोग करेंगे, दुरुपयोग नहीं करेंगे। अब इसे बड़े स्तर पर शुरू कराएंगे जिससे सबको मिल सके, सबको मिले, सबका भला करेंगे। अब देखिए वो बच्चा लगा हुआ है, कोई अपने लिए लगा हुआ है, और कई हैं वो अपने लिए लगे हुए हैं जो अपना पैसा मन खोल करके हमको दे रहे हैं। एक बच्चा है, मैं उसी के लिए बार बार कह रहा हूं, हाथ जोड़ करके कह रहा हूं, आप साथ दो, साथ दो। इससे ज्यादा गिड़गिड़ाओ मत, गिड़गिड़ाने के लिए मजबूर मत करिए, आप साथ दीजिए बस। आज की बात को यहीं संपन्न कर रहा हूं। थोड़ा सा मैं लेट हो गया, आपको भी लेट कर दिया। ओम शांति ही शांति ही शांति।